हेलो नमस्कार, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 और News24। Bollywood actress महिमा चौधरी के बारे में एक ऐसी खबर आई जिसने उनके फैंस को जो है दुखी कर दिया। महिमा चौधरी जो है कैंसर की शिकार हो गई हैं, उनको ब्रेस्ट कैंसर हो गया और इसका इलाज जो है अमेरिका में चल रहा है। देखा जाए तो Bollywood में जो है बहुत सारे ऐसे स्टार्स हैं जो इस घातक बीमारी के शिकार हुए। बहुत सारे स्टार्स ने जो है इस बीमारी पर जो है अपनी जीत पाई, उन्होंने अपना इलाज करवाया और फिर से स्वस्थ होकर वो जो है वापस फिल्मों में काम करने लगे। तो कई ऐसे सितारे हैं जो कि दुनिया से चल बसे। आज हम बात करेंगे उन एक्टर्स की जो कि कैंसर से लड़ रहे हैं या फिर जिन्होंने कैंसर को मात दी है। Bollywood एक्ट्रेस किरण खेर के बारे में भी पता चला साल 2021 में कि उनको जो है ब्लड कैंसर है। ऐसा उनको तब पता चला जब वो उनका हाथ टूट गया और वहां पर जब ब्लड टेस्ट हुआ अस्पताल में, वहां पर टेस्ट के दौरान पता चला कि वो ब्लड कैंसर से पीड़ित हैं। तो उनके जो है फिर पूरा इलाज शुरू हुआ और अभी भी जो है उनका इलाज जारी है। उनकी जो कीमो सेशंस वगैरह हैं अभी भी चल रही हैं और कहा जा रहा है कि धीरे-धीरे जो है वो ब्लड कैंसर से रिकवर हो रही हैं। इसके अलावा 2018 में जब सोनाली बेंद्रे को कैंसर की खबर आई थी तो उनके तमाम फैंस जो हैं वाकई दुखी हो गए थे। सोनाली बेंद्रे को जो बहुत घातक कैंसर हुआ था वो था मेटास्टिक कैंसर और वो भी स्टेज 4 का। भारत में डॉक्टरों ने उनको जवाब दे दिया था। वो अमेरिका गई, अमेरिका के, अ, न्यूयॉर्क शहर में उनका लंबा इलाज चला। वहाँ पर एक, अ, कैंसर का एक ऐसा हॉस्पिटल है जहाँ ज़्यादातर Bollywood सेलेब जाते हैं। ऋषि कपूर का भी वहीं पे इलाज हुआ था और सोनाली बेंद्रे भी गई और उनका करीब एक साल तक वहाँ इलाज चला। उसके बाद जो है वो स्वस्थ होकर आई और अभी वो पूरी तरह से स्वस्थ हैं और फिर से वो रियलिटी शोज में नज़र आ रही हैं और फिर से वो जो है फिल्मों में काम कर रही हैं। इसके अलावा लीजा रे जो कि बहुत ही खूबसूरत एक्ट्रेस मानी जाती थी, वो भी कैंसर की शिकार हुई। उनको जो है मल्टीपल माइलोमा नाम का कैंसर हो गया था और ये जो है करीब 11 महीने तक वो इस बीमारी से जंग लड़ती रही और फिर उसके बाद उन्होंने ऐलान किया कि वो जो है अब कैंसर फ्री हो गई हैं। साल 2012 में जो है मनीषा कोइराला के बारे में पता चला कि उनको कैंसर हो गया है। मनीषा कोइराला जो ओवेरियन कैंसर की शिकार हो गई। मनीषा का इलाज जो है अमेरिका में चला, उनका जो है लंबा कीमोथेरेपी का सेशन रहा, उनके जो ऑपरेशन हुए और करीब एक साल बाद जो है वो उससे स्वस्थ हुई और अब जो है मनीषा Bollywood में बहुत ना के बराबर दिखती हैं। अब वो वापस अभी नेपाल चली गई हैं और बिल्कुल मनीषा का लुक जो है इन दिनों बदला हुआ नजर आता है। आयुष्मान खुराना की वाइफ ताहिरा कश्यप को भी कैंसर हो गया था। 2019 में उनके बारे में खबर आई थी कि वो कैंसर की शिकार हो गई हैं। ताहिरा का जो है ऑपरेशन हुआ, कीमो सेशंस हुए और अब जो है पूरी तरह से वो कैंसर फ्री हैं। तो Bollywood में बहुत सारी ऐसी एक्ट्रेसेस हैं। आपको मुमताज के बारे में बताएं, मुमताज को भी कैंसर हो गया था, वो भी ब्रेस्ट कैंसर से पीड़ित हो गई थी। उनके जो है ऑपरेशन हुआ, उनके 6 कीमो हुए। इसके अलावा मुमताज की रेडियोथेरेपी चली और फिर जो है लंबे जंग के बाद जो है उन्होंने कैंसर पर जीत पाई। ये कुछ ऐसे सितारे हैं जिन्होंने जो है कैंसर को मात दिया, लेकिन बहुत से ऐसे सितारे हैं जो कैंसर के आगे हार गए। साल 2020 में जो है ऋषि कपूर का कैंसर की वजह से निधन हो गया, तो वहीं उसी साल जो है उनसे ठीक एक दिन पहले इरफान जो है उनको दिमाग में कैंसर की बीमारी हुई थी, उनके ब्रेन ट्यूमर जैसा कुछ हुआ था, जिसकी वजह से उनका इलाज जो है लंबे समय तक लंदन में चला, वो ठीक भी हो गए थे, लेकिन दोबारा जो है उनको बीमारी ने उन पर हमला किया और फिर जो है वो चल बसे। विनोद खन्ना भी एक ऐसे एक्टर हैं जो कि कैंसर की बीमारी उनको हो गई थी और उनका भी जो है निधन जो है इसकी वजह से हो गया था। 2017 में वो चल बसे थे। विनोद खन्ना को करीब चार पाँच साल तक वो इस बीमारी से लड़ते रहे। Bollywood के पहले सुपरस्टार राजेश खन्ना भी कैंसर की चपेट में आ गए थे और 2018 में जो है इस बीमारी की वजह से उनका निधन हो गया। बहुत लंबी लिस्ट है जहां बहुत से सितारों को जो है कैंसर जैसी बीमारी की वजह से हमने खो दिया, तो बहुत से ऐसे सितारे भी हैं जो एक उम्मीद बनकर समाज के सामने आए कि आप कैंसर जैसी घातक बीमारी को मात दे सकते हैं। और इसमें जो है हमने तमाम एक्ट्रेसेस के नाम बताए आपको जो कि कैंसर से जंग जो है जीत चुकी हैं।